ग्रामीण स्वयं सहायता समूह की महिलाओं ने इस वर्ष जो International Year of Millets 2023 जो घोषित किया गया है, उसी दिशा में नए नवाचार करते हुए राजस्थान के सिंह द्वार के नाम से विख्यात अलवर जिले में बानसूर ब्लॉक में स्वयं सहायता समूह की महिलाओं ने बाजरे से बने कुछ जो उत्पाद हैं, विशेषकर जो मोटा जो अनाज है, जिसमें हम बात करें बाजरे की या फिर हम बात करें मक्का की या ज्वार की, प्रचुर मात्रा में अलवर ज़िले में बाजरे की पैदावार होती है और सर्दी के मौसम को देखते हुए इन उत्पादों को बाज़ार में बहुत पसंद भी किया जाता है। काफ़ी संख्या में लोग इन्हें खरीदते भी हैं। इन महिलाओं को युवा जागृति संस्थान ने नाबार्ड के जिला विकास प्रबंधक डीडीएम सर श्रीमान प्रदीप चौधरी जी से प्रेरणा प्राप्त कर और कृषि विज्ञान केंद्र बानसूर से आ, बाजरे से बने हुए उत्पादों के अलग अलग तरह के प्रसंस्करण उत्पाद, मठरी, लड्डू, या बात करें हम बिस्किट, या बात करें नमकीन, या फिर हम बात करें आ, इनके द्वारा बनाए गए लड्डू जो कि काफ़ी स्वादिष्ट और पोषक भी होते हैं। माना जाता है कि जो मोटा अनाज होता है उसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, खनिज लवण जैसे कैल्शियम, फास्फोरस तथा लौह तत्व प्रदान करता है। राजस्थान में विशेषकर महिलाओं, बच्चों में पोषण समस्याएं जैसे खून की कमी या फिर प्रोटीन, ऊर्जा, कुपोषण आदि कई समस्याएं पाई जाती हैं। लेकिन अगर नियमित रूप से बाजरे का उपयोग किया जाए तो ये काफ़ी लाभकारी और कुपोषण को दूर करने वाला भी साबित होता है। भारत में अनाज से अधिक उत्पादन को देखते हुए कृषक महिलाएं अनाजों के प्रसंस्करण के माध्यम से लघु व्यवसाय प्रारंभ कर सकती हैं। युवा जागृति संस्थान इन महिलाओं के लिए सदा सतत तरीके से प्रयास कर रहा है। अगर मैं बात करूं स्वयं सहायता समूह की महिलाओं के द्वारा Millet Shakti Outlet भी बानसूर में स्थापित किया गया है, जहां बिस्किट, नमकीन, बर्फ़ी या फिर हम बात करें मठरी और लड्डू, ये सारे उत्पाद इनके द्वारा विक्रय किए जा रहे हैं। अभी हाल ही में कुछ समय पहले कोटा में जो स्टॉल लगाई गई थी, वहाँ भी इन्होंने अपने बाजरे के बने उत्पादों को वहाँ स्टॉल के ऊपर लगाया, जहाँ नाबार्ड के चेयरमैन सर और वहाँ आसपास उपस्थित लोगों ने, अधिकारीगणों ने स्टॉल का विजिट किया और विजिट करके इन महिलाओं के द्वारा बनाए गए मोटे अनाज के जो लड्डू, पापड़, मुठिया, नमकीन, बिस्किट, इनकी स्वाद की प्रशंसा की और नाबार्ड के चेयरमैन महोदय श्री के वी साजी ने इनके स्वाद को चखकर बताया कि ये काफ़ी स्वास्थ्यवर्धक है। साथ में इन महिलाओं द्वारा ये जो नवाचार किया गया है वो काफ़ी रोचक है। तो हम यही उम्मीद करते हैं कि ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं को ना सिर्फ ये जो बाजरे से बने हुए उत्पादों से रोजगार के नए अवसर सृजित हो रहे हैं, साथ में आयजनक गतिविधियों से जुड़कर और वो अपने आप को आगे बढ़ा रही हैं। ऐसी ही कहानी को आज हम अपने Gaon Vani स्टूडियो के इस चैनल के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचा रहे हैं कि आप भी बाजरे के बने हुए उत्पादों को विशेषकर सर्दी ऋतु में तो काफ़ी हमारे क्षेत्र में बाजरे की रोटियां या फिर बाजरे की खिचड़ी और कई तरह के जैसे बाजरे का चूरमा, ये भी काफ़ी प्रचुर मात्रा में बनाया जाता है। तो हमें स्वास्थ्य के प्रति ये काफ़ी पोषक माना जाता है, तो इसका सेवन हमें ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए। साथ में अगर बच्चों को बिस्किट, नमकीन या फिर मुठरी, लड्डू इस तरह के पोषक अगर व्यंजन बनाकर खिलाए जाते हैं तो बच्चे बड़े चाव से इनको खाते हैं। तो हमारा प्रयास है आप लोगों को इस Gaon Vani स्टूडियो के माध्यम से आपको इस प्लेटफॉर्म के थ्रू इन महिलाओं के द्वारा बनाए गए बाजरे के उत्पादों के बारे में जागरूक करना। अगर आप इनके मिलेट सखी आउटलेट्स के माध्यम से ये उत्पाद खरीदना चाहें तो आप बानसूर में इनकी महिला company Yuva Jagriti milk and agro producer company limited पर आकर संपर्क कर सकते हैं। वहां से आप ऑर्डर बुक करा सकते हैं। यहां तक कि जन्मदिन के ऊपर ये बाजरे के बने हुए केक भी अवेलेबल कराते हैं। तो आप अगर कहीं आपके घर में कोई जन्म दिवस की ऐसी कोई पार्टी हो तो उसमें इनके द्वारा बनाई गई बर्फियाँ, लड्डू, बिस्किट नाश्ते के लिए काम में ले सकते हैं। तो और साथ में आप लड्डू और बर्फ़ी भी लाजवाब स्वाद के रूप में आप काम में ले सकते हैं। तो हम उम्मीद करते हैं हमारा ये कार्यक्रम आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपने हमारे इस कार्यक्रम को सतत तरीके से इसी प्रकार अपडेट्स को देखना है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमारे Gaon Vani चैनल को ज़रूर देखें। धन्यवाद।